एक बहुत अच्छा मार्ग है। आपको सोचना है कि मुझे आज से हारना है, जीतना नहीं है। दूसरा, सुनना है, सुनाना नहीं है। सुनना है, सुनाना नहीं है। हम सुनाने में विश्वास करते हैं तो हम सारे ग्रहों की पीड़ा को कलेक्ट कर लेते हैं, और हम जब सुनने में विश्वास करेंगे तो हम सारी ग्रह की पीड़ा से मुक्त हो जाएंगे। तो हम क्या करेंगे कि चलो तुम बोल रहे हो, हम ध्यान से सुन रहे हैं। प्रॉब्लम यह है, पत्नी कहती है पति मेरा नहीं सुनता, बाप कहता है बेटा मेरी नहीं सुनता, बहन कहती है भाई मेरी नहीं सुनता। हर किसी को प्रॉब्लम यह है कि मेरी सुनते नहीं, उसकी सुनते नहीं। हर किसी को प्रॉब्लम है मेरी सुनते नहीं। बस जो सुनते नहीं है वो भी प्रॉब्लम में है, जो सुनाना चाहते हैं वो भी प्रॉब्लम है। तो सीधी सी एक ही बात पकड़ लीजिए कि मैंने मेरी पीड़ा का निदान खोज लिया है, मुझे आज से सुनना ही सुनना है, सुनाना नहीं है। जब आप सुनने लगेंगे और सुनाना बंद कर देंगे, अहंकार यहाँ से जीरो हो जाएगा और सामने वाला व्यक्ति आपके प्रति पूरा सरेंडर हो जाएगा, पूरा समर्पित हो जाएगा। जैसे ही उसने सरेंडर भाव आपके प्रति लाया, इसलिए लाया कि आपने उसकी सुनी, और आपने उसकी सुनी तो वो आपकी जरूर सुनेगा, वो भी सुनेगा और वो ऊपर वाला भी सुनेगा, जरूर सुनेगा। इसलिए आपके सारे सूत्र आप गांठ बांध लो, ये शनि कृपा का मार्ग है, शनि पीड़ा का निदान है। जो मैंने उसूल आपको पूरे सिखाए हैं उन पर आप चलना चालू कर लीजिए। और किसी गरीब की आह नहीं लेना, किसी को अपने से छोटा नहीं समझना, किसी भी व्यक्ति की बात सुनने से इनकार नहीं करना, किसी के आगे जीतने का भाव नहीं रखना। छोटा बच्चा होता है, आप उसके साथ खेल रहे होते हैं, क्या आपको लगता है इस बच्चे को हराने में मजा है? आप जान समझ के हार जाते हैं। क्यों हार जाते हैं? उसकी चेहरे पर खुशी देखने के लिए। वो बच्चा कहता है पापा मैं जीत गया, दादा मैं जीत गया, और आप खुश होते हैं। क्यों? आपने उसके चेहरे पर वो खुशी देखनी चाहिए, इसीलिए आप जान समझ के हारे थे। तो बस यही आपके अंदर में भाव होना चाहिए। जब छोटे बच्चे के साथ में हम खेलते कूदते हैं, उस समय हमारा पद हमें याद नहीं रहता, हमारी प्रतिष्ठा हमें याद नहीं रहती, हमारा अहंकार हमें याद नहीं रहता, और हम बच्चे के अंदर बच्चा बन जाते हैं और उसको, उसके लिए हम घोड़े बनकर चलने को तैयार हो जाते हैं। वो हमारे साथ छीना झपटी भी करे तो भी हमें क्रोध नहीं आता। यदि वो नेचर हम परमानेंट अपने अंतर्मन में रखते हैं तो ये मान के चलो ये राहु और केतु की परिक्रमा हमारे लिए निर्माणकारी बनेगी, वरदानकारी बनेगी। इस ग्रहण में ही हमारा निर्माण हो जाएगा। ये मान के चलो ये sadesati और ढैये का समय हमारे लिए निर्माणकारी हो जाएगा।
और हम इसके लिए काबिल बन जाएंगे। तो इस तरीके से आप उनमें उपचार खोजो, उनमें आप उपाय खोजो। ये मैंने आपको बहुत सारी बातें बताई हैं। मैं सारे ग्रहों का एक एक ट्रीटमेंट बताऊंगी और सारे ग्रहों को बलवान करने का ट्रीटमेंट आप बड़े गौर से सुनो और एक लाइन में सब बताऊंगी मैं पूरा। आपको समझ आएंगे कि मुझे मालूम ना भी हो कि ये मेरा ग्रह कमज़ोर है, तो भी यदि मैं बलवान करूं तो उसके बल का रिजल्ट तो मुझे मिलेगा। और यदि मुझे मालूम हो गया कि ये मेरा कमज़ोर है तो रिपीट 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 बार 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 वो करना पड़ेगा। पहला उपचार है, हाँ, सबके मोबाइल स्विच ऑफ कर दीजिए। पहला उपाय, पहला उपचार, पहला उपचार यह है कि आपकी लाइफ में आपको किसी भी ग्रह का बल बढ़ाना है, कोई भी ग्रह, नौ ग्रहों में से कोई भी ग्रह, आपने ग्रहों की परिक्रमा की हो तो भी, ग्रहों की नौ ग्रहों की यात्रा नहीं की हो तो भी, आप कितनी बार मंदिर जाते हैं या नहीं जाते हैं तो भी, पर आपका वो डिपार्टमेंट अलग है और ये डिपार्टमेंट अलग है। उसमें आप तिनका तिनका आगे बढ़ रहे हैं, इसमें आप स्पीड से आगे बढ़ेंगे। तो किसी भी ग्रह की शांति के लिए मौन व्रत, मौन व्रत, ग्रह दोष जितने ज्यादा हैं मौन व्रत उतना ज्यादा चाहिए। ग्रह पीड़ा जितने समय की है मौन व्रत उतने समय तक के लिए चाहिए। शुरुआत आपको एक घंटे से करनी है, प्रारंभ से करनी है। यदि राहु और केतु का समय आपके ऊपर चल रहा है, किसी भी राशि पर राहु केतु का समय चलेगा ही चलेगा, हर 18 महीने में वो यात्रा चेंज होगी ही होगी। जैसे अभी आपने देखा कि 23 मार्च 2019 को कर्क राशि पर जो 18 महीने तक की यात्रा चल रही थी वो मिथुन पर आ गई, और मकर पर जो 18 महीने की यात्रा चल रही थी वो धनु पर आ गई। तो राहु और केतु की यात्रा ऐसे हर 18 महीने में चेंज होगी होगी। तो हमारा उपचार यदि राहु केतु से रिलेटेड है तो हर दिन का राहु काल, हर दिन का राहु काल अलग अलग फिक्स है, वो चेंज कभी नहीं होता। पहला तो मैंने उपचार बताया किसी भी ग्रह की पीड़ा के निदान के लिए स्टार्ट एक घंटे का मौन, कब तक करना, कितना करना, वो डिसाइड आप करेंगे। दूसरा, मैं ये नहीं कह रही हूं आपको कि आपके त्रिपुर में ही करना है, साउथ में ही करना है, या आपके यहाँ पर जहाँ बिजनेस है, व्यापार है, रहते हैं, आपका घर है, वहीं करना है। आप दुनिया में कहीं भी किसी भी जगह जाएं, वो रूल मत तोड़िए।
जहां है उस जगह पर भी वो नियम चालू रह, रखें अपन। ये मान के चलें कि मैं यदि आज विदेश यात्रा पर भी हूं तो मुझे विदेश यात्रा में भी ये नियम अपना फॉलो करना है। तो एक तो मौन का नियम हो गया, दूसरा राहु काल हर दिन का अलग अलग होता है, और वो राहु काल जैसे अभी आपने बनाई है भविष्य किताब यदि ली होगी तो उसमें जो ज्योतिष सिखाने की प्रक्रिया में है उसमें राहु काल का चैप्टर है और शुभ काल का मुहूर्त का चैप्टर है। शुभ काल भी वो चेंज नहीं होता और राहु काल भी चेंज नहीं होता, एज इट इज रहता वो। तो वो जो राहु काल है आपका डेढ़ घंटे का होता है। राहु काल में राहु प्रधान व्यक्ति को या काल सर्प दोष वाले व्यक्ति को या जिस पर राहु और केतु की परिक्रमा चल रही हो उस व्यक्ति को, या जिसके लग्न में राहु है या केतु है उस व्यक्ति को कभी भी भोजन नहीं करना है, पानी नहीं पीना है, नाश्ता नहीं करना है, खाने पीने की चीज बॉडी के अंदर में नहीं लेना है। वो उसकी मानसिक पीड़ा और शारीरिक रोग का कारण बनेगी। ये रिसर्च किया मैंने, बहुत जबरदस्त, ऐसा करके देखा और ऐसा बिना किए भी देखा। ऐसा ही नहीं बुजुर्गों ने कह दिया कि ग्रहण हो तो खाना मत खाओ, ठीक है, वो वैज्ञानिक नहीं है कि ग्रहण हो तो खाना मत खाओ, आप ग्रहण में खाना पकाओ और खाना खाओ, कुछ नहीं होने वाला। पर ये आध्यात्मिक रिसर्च के अनुसार पाया कि उस अवधि में खाना खाने के बाद में वो खाना कितना सुपाच्य बनता है और बॉडी को कितनी नेगेटिव एनर्जी और पॉजिटिव एनर्जी देता है, और वो समय निकल जाने के बाद जब खाते हैं तो उससे रिजल्ट कितने आते हैं, दोनों का विश्लेषण करने के बाद में तो इसका जो भोजन किया गया वो भोजन सुपाच्य नहीं रहा। इसका जो भोजन किया गया उस भोजन के अंदर में वो चीज़ नहीं रही हमारी बॉडी के अंदर में अच्छी तरह से ऑब्जर्व करने के लिए, अपनी बॉडी को चलाने के लिए जो चीज़ सही तरीके से उस समय के निकल जाने के बाद मुझे मिली। जैसे पूर्णमासी के दिन चंद्रमा में इतना गुरुत्वाकर्षण होता है कि ठहरे हुए पानी में ज्वार भाटे लाता है, तो पूर्णमासी के दिन जब ग्रहण लगता है तो वो भी तो कुछ असर करेगा ना, वो भी तो हमारे रक्त को प्रभावित करेगा। आप करके देख लो, पूर्णमासी के दिन आपका ब्लड प्रेशर चेक करो और पूर्णमासी के दो दिन पहले और दो दिन बाद आपका ब्लड प्रेशर चेक करो। जिस व्यक्ति का लो ब्लड प्रेशर होगा वो पूर्णमासी के दिन नॉर्मल हो जाएगा, जिसका हाई ब्लड प्रेशर होगा वो पूर्णमासी के दिन और हाई हो जाएगा। चेक करके देख लो आप। ये प्रभाव है हमारे उस पूरे परिभ्रमण पर, पूरे नवग्रहों की यात्रा पर ये प्रभाव है। यही आपको विज्ञान समझना है और इसी का नाम आध्यात्मिक ट्रीटमेंट है। तो यही मैं उपचार आपको बता रही हूं। यदि आप अपनी लाइफ में मौन रखने के अलावा राहु काल में भोजन करते हैं तो जो राहु प्रधान व्यक्ति हैं, प्रभावित व्यक्ति हैं, उनको तकलीफ ज़्यादा होने वाली है। इसीलिए आप लोग जब ग्रहण लगता है तो ग्रहण के समय में भोजन का त्याग कर दीजिए। इसीलिए आप लोग स्वस्थ रहने के लिए राहु काल का जो डेढ़ घंटे का समय है, उस समय में भोजन का कम से कम, पानी का नहीं भी, चाय का नहीं भी, तो कम से कम अन्न का त्याग कर दीजिए एक स्वस्थ व्यक्ति के लिए। यदि आप, तीसरा, यदि आप अपनी जिंदगी में अनसक्सेस नहीं होना चाहते तो हर दिन का राहु काल कंठस्थ कर लीजिए। उस राहु काल में आप किसी को उधारी मत दीजिए, किसी काम की ओपनिंग मत कीजिए, किसी पर साइन मत कीजिए, किसी से डीलिंग मत कीजिए, किसी के साथ मीटिंग मत कीजिए, कोई अच्छे काम की शुरुआत उस राहु काल में मत कीजिए। बस इतना सा आप सोच लीजिए कितनी गलतियां हम राहु काल में करते हैं और कितना खुद का नुकसान हम कर लेते हैं। एक व्यक्ति ने टाइम बताया, इतने बजे के उसमें वह घर से गया, इतने बजे के बाद में उसका फ़ोन आया, इतने बजे के बाद में कुछ पता नहीं चल रहा और इतने बजे के बाद में ऐसा हुआ। रिसर्च किया, पूरा किया। पहले बहुत बहुत ये मैं कुछ समय मिलता था तो लोगों को खोए हुए बच्चों का पता लगाना, खोए हुए पशुओं का पता लगाना, खोई हुई चीज़ों का पता लगाना, एक जुनून था सीखने का और कुछ बताने का, तो बहुत ये सब पहले कर देती थी और समय निकलता था तो उन लोगों के लिए एक सहयोग हो जाता था। तो ये देखा रिसर्च करके कि जो व्यक्ति राहु काल में गया होता है ना, वो जल्दी वापस नहीं आता, और जो चीज़ राहु काल में गुमी होती है वो तो मिलती ही नहीं। राहु काल में दी गई उधारी वसूली ही नहीं हो पाती। जो उधारी वो 18 महीने में देने वाला था, 18 दिन में देने वाला था, वो 18 साल से पैसा डूबा है। इतने प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं सिर्फ एक छोटी सी गलती हो जाने से, क्योंकि उस समय का प्रभाव कुछ तो होता है, कुछ तो होता है जो उस अवधि से संबंधित उसको राहु काल चुना गया है। वाला हूं तो ये मान के चलिए वो सब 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 वो शनि कृपा, शनि कृपा, शनि कृपा बनाता नहीं कोई शनि जैसा। आप एक एक लफ्ज, एक एक लाइन जोड़ते चले जा रहे हैं। बनने वाला आदमी चाहिए। तो इसीलिए मैं बार बार लोगों से कहती हूँ, बनाता नहीं कोई शनि जैसा तो मिटाता भी नहीं कोई शनि जैसा। हमारे कर्म ही मिटा रहे हैं हमें, और हमारा कर्म का श्रेष्ठ होना ही हमारा निर्माण कर रहा है। बनाता नहीं कोई शनि जैसा तो मिटाता भी नहीं कोई शनि जैसा, हंसाता नहीं कोई शनि जैसा तो रुलाता भी नहीं कोई शनि जैसा। ये हम पर निर्भर है कि हमने मार्ग कौन सा चुना है।
कितने लोगों की ज़िंदगी में हमने देखा है कि इतनी सारी खुशियां रहते हुए भी, कामयाबी रहते हुए भी, उसके बावजूद भी चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं है। क्यों मुस्कुराहट नहीं है भाई? अभी फलानी प्रॉब्लम चल रही है इसलिए मुस्कुराहट नहीं है, कोई तो दिक्कत है इसलिए मुस्कुराहट नहीं है। पर पचहत्तर परसेंट अच्छा है, उसमें आप प्रसन्न नहीं है। पच्चीस परसेंट जो अच्छा नहीं हो पा रहा है उसमें आप इतने दुखी हो गए हैं। तो विधाता कहता है फिर मैंने पचहत्तर परसेंट इसको अच्छा दिया ही क्यों? एक आदमी स्टेशन से उतरा, एक कुली आया, उसने आदमी का, मुसाफिर का सामान लिया, चलने लगा। चलने लगा तो उस आदमी ने, मुसाफिर ने अपना सामान उतारने के समय में किराया तो, तो होता था सौ रुपये, पर उसने देखा कि इसकी तबीयत भी ठीक नहीं थी और यहाँ बरसात भी थी, बेचारा अकेला था, देखो ये नहीं मिलता तो मुझे कितनी दिक्कत हो जाती, देखो कितना अच्छा हुआ ये जो मुझे मिल गया, इसने मुझे गेस्ट हाउस का पता भी बताया, इतना प्यार से बात किया, उसे बड़ी दया आई उसके ऊपर में, उसने करुणा बस सौ रुपये की जगह उसे पाँच सौ रुपये दे दिए। अब पाँच सौ रुपये पाकर वो इतना खुश हुआ, इतना खुश हुआ, उसने इतनी दुआएं दी, इतना ही दुआएं, सौ रुपया होता लेके चला जाता, क्योंकि वो तो उसका, उसकी फीस थी ना, पर चार सौ एक्स्ट्रा मिल गए। तो चार सौ एक्स्ट्रा मिलने के बाद तो उसकी खुशी का ठिकाना नहीं। उसने तो सोचा नहीं था कि एक अजनबी मुझे एक सूटकेस उठाने का सौ की जगह पाँच सौ देगा, उसकी तो खुशी का ठिकाना नहीं, खूब दुआएं दी उसने। अब उसके बाद में वह व्यक्ति चला गया, उसने बोला भी नहीं कि मैं कब आऊँगा कब जाऊँ, पर रात में सोता तो जिसने पाँच सौ का नोट दिया था उसे ध्यान में आता वो आदमी कितना खुश था, मैंने उसे पाँच सौ रुपये दिया था। ये आदमी जो सोता ये बोलता भगवान करे ऐसा व्यक्ति बार बार आए और मुझे पाँच सौ का रुपये मिले। अब हर, हर ट्रेन में से कोई भी मुसाफिर उतरता तो इसकी नज़रें उस आदमी को खोजती, कभी तो वो आएगा, एक आध बार तो वो आएगा, मैं उसको धन्यवाद दूंगा, मैं उसको बोलूँगा कि देखो तुमने वो पाँच सौ का नोट दिया था, मैं तुम्हें भूला नहीं करके। अब देखो वो व्यक्ति यदि पाँच सौ रुपये पाने के बाद, ये हम सबकी वही दशा है, वो व्यक्ति यदि पाँच सौ रुपये पाने के बाद यदि खुश नहीं होता, मुंह फुला के रहता, क्या फर्क पड़ता है इसके पाँच सौ रुपये देने से, और खुश नहीं होता और बस इस इसकी चिंता रहती इसके बाद अगला पैसा कब मिलेगा। अब उसकी चिंता में वो डूबा जाता, वो एंजॉय नहीं करता, उस पाँच सौ रुपये की खुशी को शेयर नहीं करता, तो अगली बार वो जो व्यक्ति दोबारा ट्रेन में आ रहा है क्या उसे खोजता, उसकी खुशी को खोजता। अब अगली बार वो आया, फिर से वो आदमी मिला, आदमी मिला, उसने लपक के उठाया बैग। उसने इसलिए नहीं उठाया कि उसको पैसा मिलेगा, उसने इसलिए बैग उठाया कि इसका एहसान है मेरे ऊपर, इसने मुझे पाँच सौ रुपये दिया था कभी। उसने कहा नहीं बाबूजी मैं ही लेके जाऊंगा आपको, पैसे की कोई बात नहीं, मैं लेके जाऊंगा आपको। इसे इतना अच्छा लगा उसका व्यवहार, इसने पाँच सौ की जगह इस बार उसे हज़ार का नोट दिया।
अब तो बंद हो गए हज़ार के नोट, पर मैं एक उदाहरण दे रही हूँ कि 500 की जगह उसने हज़ार रुपये दिया। अब 500 की जगह जब उसने हज़ार रुपये दिया तो उसने क्यों दिया उसको हज़ार रुपये? क्योंकि उसने देखा कि जब मैंने 500 रुपये इसको उस दिन दिए थे, इतना खुश था, इतना खुश था, इसकी खुशी का ठिकाना नहीं था, आज मैं इसको हज़ार रुपये दूंगा तो ये कितना खुश होगा और इसकी खुशी देख के मुझे कितनी खुशी होगी। विधाता मुझे हर बार 500 रुपये देता है पर मैं खुश नहीं हूँ। फिर वो मुझे बोलता है कि अब क्यों इसको हज़ार रुपये देना, ये 500 में ही खुश नहीं था तो इसे और 500 रुपये एक्स्ट्रा क्यों देना। उसको दे रहा है जो 500 में भी एहसानमंद है, उसको दे रहा है जो 500 में बार बार धन्यवाद दे रहा है, thanks दे रहा है कि आपका बहुत धन्यवाद, आपने दिया है तो मैं आज यहाँ बना हूँ, ये भी नहीं दिया होता तो मैं कुछ भी नहीं बना होता। रो नहीं रहा है कि मुझे क्यों नहीं दिया, वही मिलना चाहिए। वो ये बोल रहा है कि आप वही करते हो जो आपके लिए अच्छा लगता है। मालूम है शनि का निर्णय क्या होता है? आज एक सत्य समझ लीजिए, आज एक सत्य समझ लीजिए, और वो सत्य यह है कि कामयाब व्यक्ति, कामयाब व्यक्ति खुश रहे या न रहे, कामयाब व्यक्ति खुश रहे या न रहे, पर खुश रहने वाला व्यक्ति कामयाब जरूर होता है। आप यदि अपने अंदर में इंटरनल खुशी पैदा कर लेंगे, हर चीज़ में आपको धन्यवाद नज़र आएगा, हर चीज़ में आपको भगवान का ऋणी होना नज़र आएगा कि मैं आपका ऋणी हूँ, मुझे जो दिया है इतना भी भला किसको मिलता है। उसके लिए आप हर हर समय थैंक्सफुल रहेंगे, निश्चित रूप से हर समय मिलने का मार्ग खोलेंगे और आपकी मुस्कुराहट कामयाबी का रास्ता खोलेगी। तो इसलिए आप अपनी ज़िंदगी में कई समस्याएं आने पर भी अपनी मुस्कुराहट को अपने से अलग ना होने दीजिए। अपनी मुस्कुराहट को अपने से अलग करने का मतलब यह है कि हमारी कामयाबी को हमसे अलग कर देना। इसलिए आपको यह सूत्र याद रखना है। सेकंड सूत्र आप समझ लीजिए, आप कितनी भी डिमांड कीजिए, बेटी के लिए, बेटे के लिए, जॉब के लिए, काम के लिए, व्यापार के लिए, कितनी भी डिमांड कीजिए, करते रहिए, वो सार की सब सबकी डिमांड सुनेगा, पर करेगा वही जो उसे करना होगा। क्यों? क्योंकि वो जानता है कि आप जो बोल रहे हैं उसमें आपका भला है या नहीं है, आप नहीं जानते, पर आपकी डिमांड जो की जा रही है उसमें आपके लिए वो अच्छी थी या बुरी थी, ये उसको नॉलेज है, ये वो जानता है। इसलिए उसका सूत्र क्या कहता है कि हम जो चाहते हैं, हम जो मांगते हैं, व्यक्ति जो चाहता है वह उसे मिले या ना मिले ये जरूरी नहीं है। व्यक्ति उसे चाहता है, वह वह नहीं देता जो मैं चाहता हूँ। जो मैं चाहता हूँ, जो आप चाहते हैं, जो मैं चाहती हूँ, वह वह नहीं देता। वह तो वह देता है जो उसे मंजूर होता है कि इसके लिए ये अच्छा होगा। वह तो वह देता है जो हमारे लिए अच्छा होता है। तो वह वह नहीं देता जो हम चाहते हैं, वह वह देता है जो हमारे लिए अच्छा होता है। इसीलिए न्यायाधीश अपने लिए नहीं बनना है, न्यायाधीश उसको ही बना रहने दीजिए। बस आप सिर्फ अपनी बात कहिए कि मेरे लिए जो हित में हो, आप मेरे लिए वो मुझे मार्ग दिखा दीजिए, मुझे संकेत दे दीजिए कि मैं इस दोराहे पर खड़ा हो गया हूँ, मैं इधर जाऊँ कि इधर जाऊँ। जहाँ संकेत मिल जाए वहाँ चल पड़िए। आप मत बोलिए मुझे यहाँ जाना है, आप ऑर्डर मत चलाइए कि मुझे यहाँ जाना है और आप मेरा ये काम कर दीजिए। नहीं, ऐसा करेंगे तो और शनि पीड़ा अहंकार में ले लेंगे। इसीलिए लोग कहते हैं ना, प्रभु आपकी कृपा से सारा काम हो रहा है। भाव यह रखिए, करते हैं सब आप, मेरा नाम हो रहा है। जहां हमने सोचा अरे मैंने किया था नहीं तो ये होता ही नहीं, मैंने बनाया नहीं तो ये बनते ही नहीं, मैं, मेरे कारण हुआ, मेरे लिए हुआ, मेरे वर्चस्व से हुआ, मेरे पैसे से हुआ, मेरी मेहनत से हुआ। जहाँ ये मैं और मेरा आ गया ना, वहीं shanidev जी ने हाथ जोड़ लिए, ठीक है अभी मैं और मेरा कर, मैं मेरा मेरा करता। तो इसलिए हमें हमेशा याद रखना है कि हमारी ज़िंदगी में अहंकार को शनि पीड़ा होने वाली है। इसलिए आज से पहला और फर्स्ट ट्रीटमेंट, हम हारेंगे, जीतने की कोशिश नहीं करेंगे। देखो मैं आपको शनि सूत्र दे रही हूँ, जो हार जाएगा उसी के गले में हार पड़ेगा, जो जीतने के लिए अपना दावा प्रस्तुत करेगा वो जीतते हुए भी हमेशा हारा ही रहेगा। जब पति और पत्नी के बीच के झगड़े हों, जब बाप बेटे के बीच के झगड़े हों, जब देवरानी जिठानी के झगड़े हों, जब परिवार के किसी रिश्ते में अनबन हो, जब किसी भी रिश्ते में या पड़ोसी में या कहीं भी डिपार्टमेंट में कुछ भी बात ऐसी हो जाए जिसमें आपको मानसिक क्लेश आपके मन में छा जाए और जब कहा सुनी होने लगे, आप हमेशा अपनी गलती हो या ना हो, आप बोलिए सॉरी गलती मुझसे हो गई, कोशिश करूंगा कि आगे ये मुझसे भूल ना हो, तुम जीते मैं हारी, बस तुम जीते मैं हारी। जहां आपने हार स्वीकार कर ली, आपने अहंकार को निकाल के फेंक दिया और आपने हार स्वीकार कर ली, बस shanidev जी की कृपा पर विजय पा ली। और जहां आपने कहा नहीं झुकना।